वासनकर ग्रुप इन्वेस्टमेंट करने वाले इन्वेस्टरों पर अब नए सिरे से असेसमेंट का खतरा मंडराने लगा है। इनकम टैक्स विभाग ने नए सिरे से उन सभी इन्वेस्टर को खातों का असेसमेंट करने के निर्देश जारी किए हैं, जिसके तहत इन सभी को वासनकर ग्रुप में इनके द्वारा कैश में किए गए इन्वेस्टमेंट अमाउंट का सोर्स ऑफ इनकम साबित करना होगा। ये इन्वेस्टरों को जिन्होंने वासनकर ग्रुप के खिलाफ पुलिस में शिकायत दर्ज कराई थी और ये मामला एमपीआईडी कोर्ट में चला।
ज्ञात हो कि सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार वासनकर ग्रुप के फर्जी योजना में पैसे जमा करने वाले उन सभी लोगों को आयकर विभाग द्वारा आयकर विभाग की धारा 148 के तहत नोटिस जारी किए गए हैं। प्रशांत वासनकर और अन्य जो कि इस मामले में अभियुक्त है, इनके खिलाफ फर्जी इन्वेस्टमेंट कंपनी खोलकर लगभग 128 करोड़ की धोखाधड़ी का मामला दर्ज है। इस अपराध के विरुद्ध शिकायतों के अंबार के पश्चात नागपुर पुलिस ने मामला दर्ज कर एमपीआईडी कोर्ट में मामला दायर किया था। इससे जुड़े अभियुक्त अभी भी सलाखों के पीछे है। आयकर विभाग द्वारा इस संभावना को ध्यान में रखकर कि आय स्रोतों की जानकारी दिए बगैर ऐसी किसी योजना में पैसे का लेन देन कर आयकर बचने की कोशिश की गई है। इस संभावना के चलते आयकर विभाग द्वारा नोटिस जारी किए गए हैं ताकि विभाग को कर के माध्यम से रेवेन्यू प्राप्त हो सके। यह बात भी उल्लेखनीय है कि कुछ इन्वेस्टर ने इस मामले में कोर्ट में जानकारी दी है कि उन्होंने ये इन्वेस्टमेंट नगद की थी और अब उन्हें इसके आय स्रोतों की जानकारी नहीं है और न ही उनके अकाउंट ट्रांजैक्शन में इसका समावेश है। ये मामला आयकर विभाग के लिए महत्वपूर्ण माना जा रहा है। वहीं अपने खिलाफ कार्रवाई के डर से वासनकर ग्रुप में इन्वेस्ट करने वाले इन्वेस्टर्स ने एकत्रित होकर दस कार्रवाई से बचने हेतु आयकर विभाग से गुहार लगाने का निर्णय लिया है। वासनकर ग्रुप में पैसे इन्वेस्ट करने के बाद डूबे हुए पैसों पर अगर आयकर विभाग द्वारा कई गुना टैक्स का भुगतान मांगने के आसार से इस पूरे समूह पर कार्रवाई की तलवार लटकती नजर आ रही है। इन्वेस्टमेंट किए हुए पैसे डूबने के पश्चात अब उन पर कई गुना टैक्स वसूल कार्रवाई न हो, इसके लिए ये सभी इन्वेस्टर्स अब आयकर विभाग से गुहार लगा रहे हैं। इन सभी इन्वेस्टर्स के लिए सरकार द्वारा घोषित फेसलेस असेसमेंट योजना एक बड़ी समस्या उत्पन्न कर सकती है। इस फेसलेस असेसमेंट योजना के तहत आयकर विभाग की ई असेसमेंट प्रोसीडिंग की धारा 148 और 143 तीन के अंतर्गत असेसमेंट अब डिजिटल प्लेटफॉर्म पर होगा, जिसमें आमने सामने आयकर अधिकारी और आयकर प्रदाता नहीं आ सकते। आयकर प्रदाता को इस बारे में जानकारी नहीं प्राप्त हो सकती कि उनका असेसमेंट कौन से अधिकारी कर रहे हैं। वहीं आयकर अधिकारी को भी इस बारे में जानकारी नहीं होगी कि इस आयकर प्रदाता का असेसमेंट वे कर रहे हैं। आयकर में होने वाली हेरफेर कर चोरी और भ्रष्टाचार को रोकने के लिए सरकार द्वारा इस योजना को अगस्त 2020 से कार्यान्वित किया गया है। व्यक्तिगत रूप से या समूह रूप से असेसमेंट अधिकारी से संपर्क करना धारा 148 और 143।
तीन के तहत फेसलेस असेसमेंट योजना के चलते अब संभव नहीं होगा। इस पूरे मामले में आश्चर्यजनक बात यह है कि जांच प्रक्रिया में जुटी पुलिस विभाग तथा इस मामले से जुड़ी सभी कानून प्रक्रिया में किसी ने भी इस मामले को प्राथमिकता नहीं दी और न ही इस बात की जांच की गई कि जिन लोगों ने इस फर्जी योजना के खिलाफ शिकायतें दायर की थी, थी वो कितनी सत्यता पर आधारित थी और कहीं न कहीं आयकर बचने के फिराक में इस योजना का लाभ उठाने का प्रयास किया गया था। आय स्रोत की जानकारी दिए बगैर जहां चोरी की शिकायतें दर्ज करना कठिन है, वहीं ये 128 करोड़ के हेराफेरी में कितना आयकर छिपाया गया है, इसकी स्वतंत्र जांच होना उतना ही आवश्यक हो जाता है।